अस्सलाम वालेकुम बच्चों। टॉपिक को डिस्कस करने से पहले एक स्टूडेंट का क्वेश्चन है और वो क्वेश्चन इस तरह का है कि सर टाइम पीरियड का मैथ्स के साथ क्या कनेक्शन है, इसका आपस में क्या रिलेशन है। तो देखिए प्रीवियस लेक्चर में हमने फार्मूला पढ़ा था T is equal to two pi m over K. तो मुस्तनसर बेटा वहाँ पे देखें अगर फार्मूले में तो m जो ना वो बटे के ऊपर है, ठीक है। तो जैसे जैसे हम मैस को इंक्रीज़ करेंगे टाइम पीरियड भी इंक्रीज़ होगा, बढ़ता जाएगा, और अगर मैस को हम कम करेंगे तो टाइम पीरियड भी क्या होगा, कम होता जाएगा, ठीक है। तो टाइम पीरियड जो है ना वो मैस पे डिपेंड करता है। प्रीवियस लेक्चर में हमने पढ़ा था मास मैस स्प्रिंग सिस्टम, तो वहाँ पे T is equal to two pi m over K था। तो Simple harmonic motion जो है ना, इसको हम सिंपली SHM भी बोल सकते हैं। याद रखना है, कभी भी मैं कहीं पे किसी भी जगह पे आपसे ये कहूँ कि SHM क्या है तो आपको पता होना चाहिए Simple harmonic motion, ठीक है। तो Simple harmonic motion ये वाइब्रेटरी मोशन की, ऑसिलेटरी मोशन की एक स्पेशल टाइप है, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या होता है कि बॉडी जो ना वो टू एंड फ्रू मोशन होती है, टू एंड फ्रू मोशन में होती है, वाइब्रेटरी मोशन कर रही होती है, ठीक है। उसमें क्या होगा, उसमें जो बॉडी का एक्सेलरेशन होगा, क्या बॉडी का एक्सेलरेशन, ठीक है, बॉडी का एक्सेलरेशन जो है ना वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके साथ, डिस्प्लेसमेंट के साथ। और डिस्प्लेसमेंट कहाँ से आपने लेना है, फ्रॉम मीन पोजीशन, ठीक है। Acceleration is directly proportional to displacement from mean position and always directed towards mean position. जो हमने डिस्प्लेसमेंट लेना है वो फ्रॉम मीन पोजीशन, और जो हमारे पास एक्सेलरेशन होगा वो टूवर्ड्स मीन पोजीशन होना चाहिए, ठीक है। तो ये इसकी फर्स्ट डेफिनेशन है, SHM is a to and fro motion in which acceleration is directly proportional to displacement of a body from mean position and is always directed towards mean position, ठीक है। इसके बाद थ्री एग्जाम्पल्स थी इसकी Simple harmonic motion की। तो फर्स्ट एग्जाम्पल है mass attach to a spring, ये हमने डिस्कस कर ली है। बॉल एंड बाउल सिस्टम, ठीक है, ये इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे। और आज जो हमने डिस्कस करनी है वो है simple pendulum, motion of a simple pendulum. Very very interesting topic है ये, और एग्जाम्स के लिहाज से भी इम्पोर्टेंट है, और इसमें काफ़ी सारे शॉर्ट क्वेश्चंस भी बनते हैं, लॉन्ग तो है ये, शॉर्ट क्वेश्चन भी बनते हैं। और इसका जो फार्मूला है, ठीक है, उस उससे भी दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनते हैं शॉर्ट, ठीक है, और वैसे भी न्यूमेरिकल्स में ये इंक्लूड होता है। तो देखिए Simple Pendulum है क्या चीज़।
इसके बारे में पता होना चाहिए। तो फर्स्ट नंबर पे हमारे पास एक बोब होगी। क्या होगी? एक बोब, छोटे साइज़ की, बड़ी नहीं, लेकिन वो भारी होनी चाहिए, ठीक है। स्मॉल साइज़ की जो बोब होगी और उसका जो मैस है वो एम होगा। मैस क्या होगा? एम होगा, ठीक है। तो हमारे पास एक बोब है जिसका मैस एम है और उसको एक स्ट्रिंग के साथ, ठीक है, एक स्ट्रिंग के साथ, स्ट्रिंग जो ना वो बारीक होनी चाहिए। स्ट्रिंग कौन सी होनी चाहिए? हाँ, बारीक होनी चाहिए। तो स्ट्रिंग के साथ हमने अटैच कर दिया और स्ट्रिंग का जो दूसरा सिरा है उसको हमने सपोर्ट दे दिया, सस्पेंड सस्पेंड कर दिया है, ठीक है। इसको हमने फिक्स कर दिया है ऊपर वाले सिरे के साथ। यहाँ से हमने ये जो हमारे पास स्ट्रिंग है इसको हमने एक साइड से फिक्स कर दिया, दूसरी साइड को हमने बॉब के साथ अटैच कर दिया, ठीक है। तो ये इसको हम कहते हैं Simple Pendulum. देखें यहाँ पर, यहाँ पर एक और क्वेश्चन है, ये तो Simple Pendulum की डेफिनेशन है ना कि it consist of small bob of mass m suspended from a light string of length L fixed at its upper end. तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए अपर एंड से इसको फिक्स किया गया है, ठीक है, और यहाँ से इसको सस्पेंड किया गया है। तो होगा क्या, यहाँ पे सवाल बनता है कि लेंथ कहाँ से लेकर कहाँ तक। अक्सर स्टूडेंट क्या करते हैं, लो जी यहाँ से लेकर यहाँ तक जो ना ये इसकी लेंथ है। इट्स वेरी रॉन्ग, ये गलत है। आपने अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि Simple Pendulum की लेंथ से क्या मुराद है, लंबाई से क्या मुराद है, तो देखिए बड़ा ही आसान क्वेश्चन है इसका आंसर। देखिए यहाँ पे अपर एंड है ना, अपर एंड के सस्पेंशन से लेकर, ठीक है, बोब के सेंटर तक, कहाँ तक, बोब के सेंटर तक का फासला, उसको हम कहते हैं पेंडुलम की लंबाई। क्लियर है? देखें सपोर्ट से लेकर या फिक्स्ड पॉइंट से लेकर बोब के सेंटर तक का फासला, उसको हम कहते हैं सादा पेंडुलम की लंबाई, Simple Pendulum की लेंथ, ठीक है। अब हमने क्या किया, अब हमने करना यह है कि यहाँ पे बॉडी जो ना वो रेस्ट पे है। बॉडी क्या है, रेस्ट पे है। पेंडुलम जो ना वो रेस्ट पे है। क्यों रेस्ट पे है, उसकी रीज़न ये है कि इसका जो वेट है, वज़न है, वो नीचे की तरफ है और जो टेंशन है वो ऊपर की तरफ है, और दोनों इक्वल हैं, और दोनों क्या है, इक्वल हैं। तो यहाँ पे बॉडी जो ना वो रेस्ट पोजीशन पे होगी, ठीक है। क्यों होगी, क्योंकि नेट फोर्स हमारे पास ज़ीरो है। जितनी फोर्स नीचे की तरफ है उतनी ही फोर्स ऊपर की तरफ है, दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं। तो लिहाजा यहाँ पे बॉडी जो ना वो रेस्ट पे होगी, और इसको हम कहेंगे कि ये इक्विलिब्रियम पोजीशन पे है। कौन सी पोजीशन पे है? इक्विलिब्रियम पोजीशन पे, ठीक है। तो यहाँ पे बॉडी इक्विलिब्रियम पोजीशन पे है। अब हमने क्या किया, अच्छा एक क्वेश्चन है स्टूडेंट से मैं पूछता हूँ कि भाई अगर अगर वेट ज़्यादा हो जाए तो क्या होगा? यहाँ पर अगर वेट वेट ज़्यादा हो तो क्या होगा? देखिए अगर वेट टेंशन से ज़्यादा हो जाएगा तो ये बॉब नीचे गिर जाएगी, स्ट्रिंग जो है ना, धागा जो है ना, ये टूट जाएगा, ठीक है, याद रखना। अब हमने क्या किया, इस बॉब को, इस पेंडुलम को हमने हाथ से पकड़ा, ठीक है, हमने इसको डिस्प्लेस किया ए पॉइंट पर। कहाँ पर? ए पॉइंट पर हमने डिस्प्लेस कर दिया। देखिए हमने अपने हाथ की मैकेनिकल एनर्जी या मसल्स की जो एनर्जी है वो इसको दी है, ट्रांसफ़र हुई है, और वो स्टोर फोर्स की सूरत में स्टोर हो जाएगी। किस सूरत में? फोर्स की सूरत में यहाँ पे स्टोर हो जाएगी। ओके, अब देखें जैसे ही यहाँ पे हम छोड़ेंगे तो यहाँ पे बॉब जो है ना वो एक दफ़ा just a moment, just a moment यहाँ पे रुक जाएगी, स्टे करेगी यहाँ पे, फिर जो है ना दोबारा ए से ओ की तरफ मूव करना शुरू कर देगी। क्या करना शुरू कर देगी? मूव करना शुरू कर दी। अब देखिए मैंने बोला है कि ए पॉइंट पे ये जस्ट अ मोमेंट स्टे करती है, रुकती है, तो यहाँ पे स्पीड इसकी, वेलोसिटी इसकी ज़ीरो होगी। स्पीड यानी वेलोसिटी यानी कि वो क्या होगी? ज़ीरो होगी। जैसे जैसे ये ओ की तरफ मूव करेगी तो ये स्पीड इसकी, वेलोसिटी इसकी बढ़ती जाएगी। क्या होती जाएगी? वेलोसिटी बढ़ती जाएगी। ए से ओ की तरफ आएंगे तो वेलोसिटी इंक्रीज होगी, ठीक है, और ओ से बी की तरफ जाएंगे तो वेलोसिटी डिक्रीज होगी, ठीक है। देखें मैंने बोला था कि इस इक्विलिब्रियम पोजीशन में नेट फोर्स नहीं है। जैसे हमने ओ से ए पर लेकर आए इस पेंडुलम को, तो फिर क्या होगा? फिर नेट फोर्स ज़ीरो नहीं होगी। उसकी रीज़न ये है कि जो टेंशन है ये इस वज़न के एक कंपोनेंट को कैंसिल करती है, दूसरे कंपोनेंट को कैंसिल नहीं करती। बात क्लियर है कि जो टेंशन है वो इस वज़न के वेट के एक कंपोनेंट को कैंसिल करती है, दूसरे कंपोनेंट को कैंसिल नहीं करती। लेकिन सवाल ये है अब कि एम जी कोस थीटा को ही कैंसिल क्यों करती है। देखें अब आपको पता है कि अगर फ़र्ज़ कर लें हमारे पास ये दो पैरेलल लाइंस हैं, दो क्या है? पैरेलल लाइंस, और एक थर्ड लाइन है उसको कैंसिल, थर्ड लाइन जो है उसको क्रॉस कर रही है दोनों को। तो देखिए जितना एंगल पहली लाइन के साथ होगा उतना ही एंगल दूसरी लाइन के साथ होगा। क्लियर? अब यहाँ पे फर्ज कर ली ये फर्स्ट लाइन है और ये सेकंड लाइन है, थर्ड लाइन दोनों को क्रॉस कर रही है, तो जितना एंगल यहाँ पे होगा उतना ही एंगल इस लाइन के साथ होगा। यहाँ पे नहीं बनाना, यहाँ पे अगर आप बनाएंगे तो वो रॉन्ग होगा, वो रॉन्ग होगा, याद रखना, ठीक है। तो ये थर्ड लाइन जो ना इसको क्रॉस कर रही है, जितना एंगल यहाँ पे उतना ही एंगल ये वाला होगा। और याद रखना है कि यहाँ पे अगर आप फ़र्ज़ करिए हमारे पास फोर्स है ना, तो यहाँ पे देखें जो एंगल बनता है वो एक्स एक्सिस के अलोंग बनता है और जो वाई एक्सिस होता है वो थीटा के सामने होता है, एंगल के सामने होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखें ये थीटा है तो इसके साथ वाला जो होगा एक्सिस वो एक्स एक्सिस होगा और इसके परपेंडिकुलर जो है वो वाई एक्सिस या थीटा के सामने वाला वाई एक्सिस है, ठीक है। अब ये वज़न है, इसका वेट नीचे की तरफ है, तो इसका ये वाला component M G cos theta मतलब कि एक्स कंपोनेंट होगा और ये वाला कंपोनेंट वाई कंपोनेंट होगा, ठीक है। जो एक्स कंपोनेंट होता है उसके साथ कोस थीटा आएगा और जो वाई कंपोनेंट होता है उसके साथ साइन थीटा आता है। That's clear. तो यहाँ पे ये एम जी कोस थीटा टेंशन के साथ ये कैंसिल हो जाता है। तो यहाँ पे अगर बॉडी जो ना टी और एम जी कोस थीटा ये दोनों एक दूसरे के साथ कैंसिल हो जाएंगे और सिर्फ बच जाएगा एम जी साइन थीटा, और इसकी वजह से ही बॉडी मीन एक्सट्रीम पोजीशन से मीन पोजीशन की तरफ आती है, ठीक है, एक्सट्रीम पोजीशन से मीन पोजीशन की तरफ आती है। तो याद रखना है कि ये जो वेट है इसके दो कंपोनेंट्स बनाने हैं। अब कुछ स्टूडेंट्स ये कहते हैं कि जो एक्स कंपोनेंट और वाई कंपोनेंट तो इस तरह से होता है, नहीं, किसी भी तरीके से हो सकता है। शर्त यह है, उसके लिए शर्त यह है कि वो दोनों राइट एंगल पे होने चाहिए, दोनों राइट एंगल पे होने चाहिए, ठीक है, दोनों राइट एंगल पे होने चाहिए। अब अब बात करते हैं स्टोरिंग फोर्स की। मैंने कहा था कि हमने इसको हाथ से पकड़ा, ए पॉइंट पे लेकर आए, हमारे हमने इसको हमने फोर्स लगाई है, वो इसके अंदर स्टोर हो गई है। जैसे ही हम यहाँ पे छोड़ेंगे तो वो रीस्टोर होना शुरू हो जाएगी। क्या होना शुरू हो जाएगी? रीस्टोर होना शुरू हो जाएगी। देखें हमने जो इधर लेकर गए वो स्टोर हुई थी फोर्स, और जो रिस्टोरिंग फोर्स होगी वो इसको वापस लेकर आएगी। इसका मतलब क्या हुआ, जो रिस्टोरिंग फोर्स है वो एक्सट्रीम पोजीशन से मेन पोजीशन की तरफ होती है। एक्सट्रीम पोजीशन से किस तरफ होती है? मेन पोजीशन की तरफ। ओके, अब देखिए जैसे जैसे बॉडी जो ना वो ए से ओ की तरफ आएगी, इसकी स्पीड वेलोसिटी बढ़ती जाएगी और यहाँ पे आकर इसकी वेलोसिटी मैक्सिमम होगी, ज़्यादा से ज़्यादा होगी, ठीक है। और जब दोबारा ओ से बी की तरफ जाएगी तो फिर क्या होगा, फिर ये होगा कि इसकी स्पीड वेलोसिटी कम होना शुरू हो जाएगी। क्या कम होना शुरू हो जाएगी? इसकी वजह क्या है? इसकी वजह रिस्टोरिंग फोर्स है। क्या है? रिस्टोरिंग फोर्स। क्यों? क्योंकि रिस्टोरिंग फोर्स जब वो किस तरफ लेकर आती है, ओ की तरफ लेकर आती है। यहाँ पर रिस्टोरिंग फोर्स की वजह से बॉडी जो ना वो इस तरफ जा रही है तो रिस्टोरिंग फोर्स उसको रोकेगी, क्योंकि रिस्टोरिंग फोर्स तो बॉडी को ओ की तरफ लेकर आते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे उसे बी की तरफ जा रहे हैं तो रिस्टोरिंग फोर्स उसको रोकेगी, जिसकी वजह से उसकी वेलोसिटी जो ना वो कम होती जाएगी।
यहाँ पे ज़्यादा है, आगे बी की तरफ जाएंगे कम होती जाएगी और बी पे आकर ज़ीरो हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे एक बॉडी वो स्टे करती है फॉर फॉर अ वाइल, ठीक है, चंद सेकंड्स के लिए, जस्ट अ सेकंड के लिए वो यहाँ पे स्टे करती है। ओके, तो रिस्टोरिंग फोर्स जो है ना वो यहाँ पे देखें दो कंपोनेंट्स मैंने बताए हैं, एक उसका एक्स कंपोनेंट है, दूसरा वाई कंपोनेंट। एक्स कंपोनेंट तो कैंसिल हो गया, दूसरा जो वाई कंपोनेंट है वो बॉडी को इधर मूव करवा रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो ये जो कंपोनेंट है ये रिस्टोरिंग फोर्स के तौर पर काम कर रहा है। याद रखना है, रिस्टोरिंग फोर्स के तौर पर कौन सा कंपोनेंट काम कर रहा है, एम जी साइन थीटा, ये तो कैंसिल हो गया कॉस थीटा वाला, ठीक है। अब अब अगर बात करें वेलोसिटी की, तो वेलोसिटी के हवाले से मैंने बता दिया कि अगर हम ए से ओ की तरफ आते हैं तो वेलोसिटी इंक्रीज़ होगी, वेलोसिटी इंक्रीज़ होगी, और ओ से बी की तरफ जाएंगे तो वेलोसिटी डिक्रीज़ होगी। किसकी वजह से? रिस्टोरिंग फोर्स की वजह से। कि रिस्टोरिंग फोर्स जो होती है वो बॉडी को ओ की तरफ लेकर जाती है, लेकिन यहाँ पे हम ओ की तरफ नहीं, ओ से अवे दूर जा रहे हैं, तो यहाँ पे रिस्टोरिंग फोर्स बॉडी को रोकेगी, ठीक है। इस वजह से उसकी वेलोसिटी कम होती जाएगी और बी पर आकर वेलोसिटी ज़ीरो हो जाएगी। दोबारा अगर हम अगेन बी से ओ की तरफ आएंगे तो दोबारा फिर वेलोसिटी बढ़ना शुरू हो जाएगी। उसकी रीज़न उसकी रीज़न फिर दोबारा रिस्टोरिंग फोर्स है। क्यों? क्योंकि रिस्टोरिंग फोर्स बॉडी को ओ की तरफ लेकर आते हैं, तो यहाँ पे जो बॉडी है वो ओ की तरफ आ रही है, तो उसकी जो वेलोसिटी है वो बढ़ती जाएगी, ठीक है। अब बात करते हैं एक्सेलरेशन की। किसकी? एक्सेलरेशन की। तो देखें अभी मैंने बताया कि जो वेलोसिटी है वो ए से ओ की तरफ आए इंक्रीज़ होती है, बी से ओ की तरफ आए तो इंक्रीज़ होती है, ओ से ए की तरफ जाएँ डिक्रीज़ होगी, ओ से बी की तरफ जाएँ तो भी डिक्रीज़ होगी। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर वेलोसिटी इस तरफ इंक्रीज़ हो रही है तो जो एक्सेलरेशन होगा वो भी इसी तरफ ही होगा, वो भी इसी तरफ ही होगा, टूवर्ड्स मीन पोजीशन। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी वेलोसिटी इस तरफ इंक्रीज होती है तो भी एक्सेलरेशन किस तरफ होगा, टूवर्ड्स मीन पोजीशन, ठीक है, याद रखना है। तो speed of the bob increase from A to O, अगर ए से ओ की तरफ आएंगे तो स्पीड इंक्रीज होगी due to restoring force, restoring force की वजह से एक्टिंग टूवर्ड्स मीन पोजीशन। जो रिस्टोरिंग फोर्स है वो किस तरफ है, मीन पोजीशन की तरफ एक्ट हो रही है, ठीक है। तो acceleration is towards mean, acceleration भी किस तरफ होगा, मीन पोजीशन की तरफ होगा। जो स्पीड की बात करें तो भी वही चीज़ ही है कि स्पीड जो ना वो ए पॉइंट पर ज़ीरो होगी, जैसे जैसे बॉडी ओ की तरफ आएगी तो स्पीड बढ़ना शुरू हो जाएगी और ओ पर आकर मैक्सिमम हो जाएगी। ओ से बी की तरफ जाएंगे तो स्पीड फिर डिक्रीज होना जाएगी, होना शुरू हो जाएगी, किसकी वजह से, रिस्टोरिंग फोर्स की वजह से, यहाँ पे आके ज़ीरो हो जाएगी। दोबारा अगेन ओ की तरफ आएंगे तो फिर रिस्टोरिंग फोर्स की वजह से इसकी स्पीड बढ़ना शुरू हो जाएगी और ओ पर आकर मैक्सिमम हो जाएगी, ठीक है। तो सारा कुल मिला के क्या हुआ, कुल मिला के आपने सिर्फ ये कहना है कि जो एक्सेलरेशन है वो टूवर्ड्स मीन पोजीशन होगा। एक्सेलरेशन किस तरफ होगा, टूवर्ड्स मीन पोजीशन। क्यों होगा, क्योंकि इसकी वेलोसिटी मीन पोजीशन की तरफ है, वेलोसिटी मीन पोजीशन की तरफ इंक्रीज करती है, ठीक है। अब बात करते हैं टाइम पीरियड की। तो टाइम पीरियड का फार्मूला है t is equal to two pi L over G, t is equal to two pi, t is equal to two pi L over G. ये तो था आज का टॉपिक, लेकिन अब मैं जो क्वेश्चन करने जा रहा हूँ आप लोगों से तो वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ठीक है। कैसे? पहला क्वेश्चन ये है, आपने फार्मूला पढ़ लिया है t is equal to two pi L over G, तो t का L के साथ क्या कनेक्शन है, क्या ताल्लुक है? देखें L जो ना वो बटे के ऊपर है, तो अगर हम L को इंक्रीज़ करेंगे तो ज़ाहिर सी बात है टाइम पीरियड भी इंक्रीज़ होगा, टाइम पीरियड भी इंक्रीज़ होगा, ठीक है। तो वो इसके मुताबिक हम उसको देख सकते हैं। लेकिन एक दूसरा सवाल, दूसरा सवाल ये है कि अगर मैं यहाँ पर, यहाँ पे एक बॉब लगी हुई है ना, अगर मैं यहाँ पे दो बॉब लगा दूँ तो क्या होगा, तो क्या होगा, ठीक है, तो क्या होगा। देखें फॉर्मूले में, देखें मैथ्स का जिक्र है नहीं है, नहीं है, तो यहाँ पर मैथ्स जो ना वो जितना मर्जी हम पढ़ा लें, एक बॉब और अटैच कर अटैच कर दें, दो लगा दें, तीन लगा दें, पांच लगा दें, इसके टाइम पीरियड पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, टाइम पीरियड पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। दो सवाल है, मैंने कहा अगर लेंथ को चेंज करेंगे तो टाइम पीरियड भी चेंज होगा। दूसरा मैंने कहा कि अगर मैथ्स को इंक्रीज़ करते जाएंगे तो टाइम पीरियड पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, कोई असर नहीं होगा, याद रखना है, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चंस हैं, इनको आप अच्छे तरीके से, फिर भी आपको कोई कंफ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन पूछ सकते हैं, इंशाल्लाह मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आपके क्वेश्चन का आंसर बताऊंगा, ठीक है। इंशाल्लाह आपका नेम लेकर और आपको इंशाल्लाह उससे क्लियर भी होगा, क्लियरनेस भी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।